बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आपका हिंदी का पेपर आ सकता है। यह एक sample paper है, आप ये ना समझें कि ठीक इसी प्रकार का पेपर आपका आएगा, बल्कि इस तरह से मिलता जुलता पेपर आपका हो सकता है। इसलिए आप इस पेपर को एक बार ध्यानपूर्वक जांच लें और समझ लें कि इसी प्रकार से आपका पेपर भी हो सकता है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कक्षा 8 Hindi model paper NCERT CBSE, और समय होगा आपका लगभग 3 घंटे का, और पूर्णांक यानी कि जो आपके मार्क्स होंगे टोटल पेपर के 80 हो सकते हैं। और सबसे पहले आपको पेपर में देखने को मिलेगा आवश्यक निर्देश, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, और है सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, आपको सभी प्रश्न करने होंगे। यथासंभव प्रत्येक प्रश्न के उत्तर क्रमशः दीजिए, यानी कि आप किसी भी प्रश्न को ना छोड़ें और क्रमवत सभी प्रश्नों के उत्तर आप लिखें। पहला प्रश्न हो सकता है आपका बच्चों, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। और देख सकते हैं आप, ये आपके लिए अपठित गद्यांश है, यानी कि जो आपकी पाठ्यपुस्तक में नहीं होता, आपके लिए बाहर से एक गद्यांश दिया जाता है और उस पर कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक इसी प्रकार का एक गद्यांश जो कि अपठित रूप में होगा आपके पास आ सकता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमारे देश को आज़ादी दिलाने के लिए कई स्त्रियों ने कड़ा संघर्ष किया, उनमें सरोजिनी नायडू का अपना अलग ही स्थान है। उनकी आवाज़ बेहद मधुर थी, इसी वजह से वह पूरे विश्व में भारत कोकिला के नाम से विख्यात थी। बचपन में वह बेहद मेधावी छात्रा थी। 1905 में गोल्डन थ्रेशोल्ड शीर्षक से उनकी कविताओं का पहला संग्रह प्रकाशित हुआ था। इसके बाद उनके दूसरे और तीसरे कविता संग्रह वर्ड ऑफ टाइम तथा ब्रोकन विंग्स ने उन्हें सुप्रसिद्ध कवयित्री बना दिया। 1914 में इंग्लैंड में वे पहली बार गांधी जी से मिली और उनके विचारों से प्रभावित होकर देश के लिए समर्पित हो गई। एक कुशल सेनापति की भांति उन्होंने अपनी प्रतिभा का परिचय आंदोलन, समाज सुधार और कांग्रेस पार्टी के संगठन में दिया। उन्होंने अनेक राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व किया और कई बार जेल भी गई। उन्हें पहली महिला राज्यपाल होने का गौरव भी प्राप्त हुआ। उन्होंने अपना सारा जीवन देश को समर्पित कर दिया। ठीक है, तो इस प्रकार से आपके पास कोई एक पैराग्राफ हो सकता है बच्चों, उसको आपने पढ़ना है और इसके बाद कुछ प्रश्न उस पर संबंधित आपसे पूछे जाएंगे, तो आपको उनके उत्तर लिखना है। जैसे कि यहाँ पर आपने अपठित गद्यांश को पढ़ा और उस पर आपके लिए प्रश्न है। क्या है प्रश्न? पहला प्रश्न, अपनी मधुर आवाज़ के कारण सरोजिनी नायडू कौन से नाम से विख्यात थी? तो आपने पैराग्राफ पढ़ लिया था बच्चों, आपको मालूम हो गया होगा, इसका उत्तर आप लिख सकते हैं। दूसरा है, सरोजिनी नायडू ने अपनी प्रतिभा का परिचय कब दिया? तीसरा प्रश्न आपके लिए हो सकता है, सरोजिनी नायडू के कौन से कविता संग्रह ने उन्हें सुप्रसिद्ध कवयित्री बना दिया? चौथा प्रश्न हो सकता है, सरोजिनी नायडू को कौन सा गौरव प्राप्त हुआ?
और इसी प्रकार से एक प्रश्न हो सकता है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक दें। ठीक है, तो आपको इनके उत्तर बताने होंगे। आप पैराग्राफ पढ़ें और इनके उत्तर आप समझ सकते हैं। इसके बाद बच्चों दूसरा प्रश्न आपके पेपर में हो सकता है, निम्नलिखित अपठित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पद्यांश है किस प्रकार से है। जिस जिससे पथ पर स्नेह मिला उस उस राही को धन्यवाद। जीवन अस्थिर अनजाने ही हो जाता, पथ पर मेल कहीं सीमित पगडग, लंबी मंजिल तय कर लेना कुछ खेल नहीं। दाएं बाएं सुख दुख चलते सम्मुख चलता पथ का प्रमाद, जिस जिससे पथ पर स्नेह मिला उस उस राही को धन्यवाद। और ये है यहाँ पर जो कविता दे रखी है यह है शिव मंगल सुमन द्वारा लिखी गई। और इसमें आपको कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कि कवि के अनुसार जीवन कैसा है। दूसरा प्रश्न हो सकता है, जीवन रूपी यात्रा में किस प्रकार के अनुभव आते हैं। तीसरा, जीवन डगर पर कौन लोग चलना पसंद करते हैं। अगला प्रश्न है, कवि किन लोगों का आभार प्रकट कर रहा है। और फिर इसके बाद पद्यांश का उचित शीर्षक दें। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आपके पास कोई कविता आ सकती है और उस पर इसी प्रकार के कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न आपके प्रश्न पत्र में हो सकता है बच्चों, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। और किनके पर्यायवाची, जैसे अहंकार का पर्यायवाची शब्द लिखिए और नाव का पर्यायवाची शब्द आपको लिखना होगा। तो किस प्रकार से लिखेंगे आप जो है इन्हें याद करें। इसके बाद बच्चों जैसे रेखांकित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं रेखांकित शब्द क्या है, प्राचीन काल, और यहाँ पर है रुचि, यहाँ पर है प्रातःकाल। तो इनके आपको विलोम शब्द यानी कि उल्टे अर्थ वाले शब्द बताने हो सकते हैं। और इसके बाद अगला प्रश्न देख सकते हैं आप, निम्नलिखित वाक्य में प्रयुक्त विशेषण शब्द पहचानिए। यहाँ पर है गिलास में थोड़ा दूध और डाल दो। दूसरा है टोकरी में ताज़ी सब्जियां रखी हैं। तीसरा हो सकता है इस बोतल में एक लीटर पानी आएगा। अगला है असंख्य नर नारी सभा में आए हैं। तो यहाँ पर आपने वाक्य में जो प्रयुक्त विशेषण शब्द हैं उनको पहचानना है। ठीक है, इसके बाद इसी प्रकार अगला एक प्रश्न हो सकता है, सभी भाववाचक संज्ञा शब्द से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। और यहाँ पर आपके लिए रिक्त स्थान दे रखे हैं बच्चों, इस प्रकार से यहाँ पर है कठिन और यहाँ पर अपना है। तो आप देख सकते हैं क्या बनेगा, सच्ची मित्रता मिलती है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कठिनता से। ठीक है, अजनबियों से अच्छा नहीं तो क्या होगा, अपनापन अच्छा नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको भाववाचक संज्ञा से शब्द स्थान को भरना हो सकता है। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न देख सकते हैं आपकी पाठ्य पुस्तक में व्याकरण में आपको ये सारे प्रश्न मिल सकते हैं। निम्नलिखित रिक्त स्थानों में उचित विभक्ति कारक लगाकर वाक्य पूरे कीजिए। और यहाँ पर जो है आपके लिए इस प्रकार के प्रश्न हो सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, दीदी लिए गुब्बारा लाई, जय रात को भोजन कराया, झरने पहाड़ गिरते हैं, महिला छत खेलती है। तो यहाँ पर जो रिक्त स्थान है आपको यहाँ पर कुछ लिखना होगा और आपका उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से बच्चों कुछ प्रश्न इस प्रकार आ सकते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से उपसर्ग पहचानिए, जैसे अनमोल है और यहाँ पर भरपेट है।
आपने उपसर्ग के बारे में जानकारी ली होगी बच्चों, नहीं ली है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। हिंदी व्याकरण की प्लेलिस्ट में आपको उपसर्ग और प्रत्ययों के बारे में अच्छी सी जानकारी वहाँ पर दी गई है। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न हो सकता है प्रत्यय से संबंधित, निम्नलिखित शब्दों में से प्रत्यय पहचानिए। और आप देख रहे हैं यहाँ पर खेती और सुरीला, ठीक है, तो यहाँ पर आपको प्रत्यय अलग करना होगा। इसी प्रकार संधि विच्छेद से संबंधित प्रश्न आपके आ सकते हैं। नमस्ते, अभिषेक, जैसे आप देख रहे हैं तो इनका आपको संधि विच्छेद करना हो सकता है। इसी प्रकार से अन्य भी आ सकते हैं ऐसे शब्द, आप उन्हें ध्यानपूर्वक से याद करें। यानी कुल मिलाकर आप संधि विच्छेद वाले चैप्टर को जरूर से जरूर पढ़ें। इसके बाद बच्चों इस प्रकार का प्रश्न आ सकता है, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कीजिए। जैसे यहाँ पर है शोकमग्न और पति पत्नी, तो आप समास के लिए भी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, समास के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। इसी प्रकार बच्चों एक प्रश्न आपके पास हो सकता है, किन्हीं दो मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे यहाँ पर विस्मित होना, ईंट का जवाब पत्थर से देना, उन्नीस बीस का अंतर होना या टूट पड़ना, ठीक है, तो ये आपके लिए मुहावरे हो सकते हैं। इसी प्रकार के अन्य मुहावरे आपके प्रश्न पत्र में आ सकते हैं बच्चों, तो आप मुहावरे वाले चैप्टर भी जरूर से जरूर पढ़ लें। इसके बाद बच्चों यहाँ पर आपको पूछे जा सकते हैं कुछ प्रश्न, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। और पहला प्रश्न है, पत्र जैसा संतोष फोन या एसएमएस का संदेश क्यों नहीं दे सकता? तो आपने अपनी पाठ्य पुस्तक में हिंदी वसंत में आपने पूरे पाठ पढ़ लिए होंगे, उनमें आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे, आप उनके उत्तरों को याद करें। दूसरा है बच्चों, घर के सामान्य काम हो या अपना निजी काम, प्रत्येक व्यक्ति को अपनी क्षमता के अनुरूप उन्हें करना आवश्यक क्यों है? तो आप जानते हैं क्यों है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला है बच्चों पांचवा प्रश्न आपके लिए हो सकता है, किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त रूप में लिखो। और पहला प्रश्न यहाँ पर, कबीर घास की निंदा करने से मना करते हैं, कबीर के दोहे में घास का विशेष अर्थ क्या है और कबीर के उक्त दोहे में संदेश क्या है? दूसरा प्रश्न हो सकता है, कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं, किन के बारे में और क्यों कहा गया है, ठीक है। और इसी प्रकार से एक प्रश्न हो सकता है, बाज जिंदगी भर आकाश में उड़ता रहा, फिर भी घायल होने के बाद भी वह उड़ना क्यों चाहता था? आप जानते हैं क्यों उड़ना चाहता था। आप अपने पाठ्य पुस्तक में बाज और सांप वाली कहानी पढ़ें, वहाँ पर आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, उनके उत्तर आप याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न हो सकता है बच्चों, किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। और पहला प्रश्न है, पक्षियों और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को आप किस दृष्टि से देख सकते हैं? एक प्रश्न है, बालक श्री कृष्ण किस लोभ के कारण दूध पीने के लिए तैयार हुए? इसको भी आप याद करें। इसके बाद अपने गांव लौटकर जब सुदामा अपनी झोपड़ी नहीं खोज पाए तब उनके मन में क्या-क्या विचार आए, कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। और इसी प्रकार से अगला प्रश्न हो सकता है, चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है, वह तिनकों का क्या करती होगी, लिखिए। अगला प्रश्न हो सकता है, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रण कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है, उसे अपने शब्दों में लिखिए, ठीक है। तो इस प्रकार के आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आप उन्हें अच्छे से याद करें। कुल मिलाकर आप अपनी पाठ्य पुस्तक हिंदी वसंत और हिंदी व्याकरण के अधिक से अधिक चैप्टर्स को याद करें बच्चों।
उनसे मिलते जुलते आपको प्रश्न पेपर में पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न हो सकता है बच्चों सातवां, किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। और पहला प्रश्न हो सकता है, लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के किस राज्य में सबसे अधिक होता है? आई बात समझ में। इसके बाद दूसरा प्रश्न हो सकता है बच्चों, भारत की पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? जानते हैं आप कौन सी थी? इसके बाद तीसरा प्रश्न है, मित्र सुदामा से मिलकर श्री कृष्ण की दशा का वर्णन कीजिए। अगला प्रश्न हो सकता है, झाऊमल का परिवार कितना बड़ा था? फिर हो सकता है, चिड़िया चोंच में तिनका दवाई उड़ने की तैयारी में क्यों है? ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। मनुष्य का मन कैसा होना चाहिए? आप जानते हैं कैसा होना चाहिए। अगला प्रश्न है, कविता का शीर्षक ध्वनि, इस शब्द से आप क्या समझते हैं? ठीक है, तो आप जो है अच्छे से याद करें इन प्रश्नों के उत्तरों को भी। और इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न आ सकता है, दिए गए पठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर लिखिए। और यहाँ पर आपके लिए गद्यांश है, आप इसे पढ़ सकते हैं बच्चों। और यहाँ पर आपके लिए फिर प्रश्न दिए हुए हैं। प्रश्न है, झाऊमल को किस बात की चिंता थी? और यहाँ पर जो इसके ऑप्शन दे रखे हैं, पत्नी से हरदम झगड़ा करना, पैसों का इंतजाम न हो पाना, पत्नी के समक्ष सिर झुकाना, पत्नी का भाई से रुपए मांगना। ठीक है, इसके बाद बच्चों दूसरा प्रश्न हो सकता है, उन्होंने मन ही मन क्या सोचा? पैसों का इंतजाम न होने पर वे पत्नी के गहने ले लेंगे, खैर पैसों का इंतजाम न होने पर वे पत्नी की नज़रों में गिर जाएंगे या फिर भाग जाएंगे, इनमें से कोई नहीं। तो आपको इनमें से सही ऑप्शन चुनना हो सकता है। इसके बाद तीसरा प्रश्न इस प्रकार से आ सकता है बच्चों, लाला जी को किस बात का डर लग रहा था? और ये है इसके चार ऑप्शन, आपको करेक्ट ऑप्शन चुनना है। पैसों का इंतजाम न होने पर वे पत्नी के गहने कैसे मांगे, पत्नी भाई से पैसे मांग लेगी, रुपए न दे पाने पर पत्नी का सामना कैसे करेंगे, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको सही ऑप्शन यहाँ पर चुनना हो सकता है। इसके बाद बच्चों अगला है यहाँ पर चौथा, लाला के सामने कैसा प्रश्न था? और यहाँ पर आपके चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन आपको चुनना है। उनकी प्रतिष्ठा व घर में साख का। दूसरा है खै वाला, पैसों का इंतजाम न होने पर वे पत्नी के गहने कैसे मांगे, या फिर पत्नी भाई से पैसे मांग लेगी, या जान बचाने का। ठीक है, तो आपको सही ऑप्शन बताना है कि कौन सा सही है। इसके बाद बच्चों पांचवा है, प्रतिष्ठा शब्द का अर्थ बताइए। तो क्या होता है आप जानते हैं, आस्था या रुतबा। इन दोनों में से आपको करेक्ट ऑप्शन चुनना है। इसी प्रकार नौवां प्रश्न आपके पास आ सकता है बच्चों, दिए गए पद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर छांटकर लिखिए। और आपने एक कविता पढ़ी होगी, पद्यांश पढ़ा होगा, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत, हरे हरे ये पात डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निंदित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। और यहाँ पर जो है प्रश्न पूछे हुए हैं इसी कविता से संबंधित, आपको इनके उत्तर लिखने हैं। कविता का नाम क्या है आप देख सकते हैं, यहाँ पर चार ऑप्शन है, बस की यात्रा, दीवानों की हस्ती, लाख की चूड़ियाँ या ध्वनि। आपको करेक्ट ऑप्शन चुनना हो सकता है।
इसके बाद दूसरा प्रश्न हो सकता है बच्चों, कवि अपने जीवन का अंत क्यों नहीं चाहता? और यहाँ पर चार ऑप्शन है, कवि बहुत लंबी उम्र तक जीना चाहता है, या फिर वह अपने जीवन के उद्देश्यों को पूरा कर यश कमाना चाहता है, या फिर वह अपने जीवन को फूलों सा महकाना चाहता है, या फिर वह प्रकृति का अंश बनना चाहता है। आपको करेक्ट ऑप्शन चुनना है। इसके बाद बच्चों फिर है तीसरा प्रश्न यहाँ पर इसी कविता से संबंधित, वन में मृदुल बसंत पंक्ति से क्या आशय है? और ये आपके चार ऑप्शन है, आपको करेक्ट ऑप्शन चुनना है। और इसके बाद चौथा प्रश्न है बच्चों, कवि अलसाई कलियों पर अपने कोमल कर का स्पर्श क्यों करना चाहता है? ये चार ऑप्शन है, आपको इनमें से सही ऑप्शन चुनना है। ठीक है, इसके बाद बच्चों इसी कविता से संबंधित पांचवा प्रश्न है, कवि प्रकृति के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं? और इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, प्रकृति खिली रहे, उसके जीवन का आलस्य निराशा प्रमाद सब दूर हो जाए, वह नवीन कार्यों की ओर अग्रसर हो सके, या फिर वह आगे बढ़ता रहे, या अनवीनता की खोज। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद बच्चों फिर आपके पास आ सकता है अगला प्रश्न दसवां है यहाँ पर, ग्लोबल वार्मिंग यानी भूमंडलीय ऊष्मीकरण, इस विषय पर अनुच्छेद लिखिए। तो आपको जो है इस विषय पर एक अनुच्छेद या पैराग्राफ लिखना हो सकता है। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न हो सकता है बच्चों, अपने क्षेत्र के पोस्ट मास्टर को ठीक से डाक वितरण न होने की ओर ध्यान आकर्षित करते हुए पत्र लिखिए। तो आपने पोस्ट मास्टर को एक पत्र लिखना है। इस प्रकार का आपके पास प्रश्न आ सकता है। और अगला प्रश्न आ सकता है बच्चों, दो सहेलियों के मध्य वार्तालाप पर संवाद लेखन लिखिए, यानी कि दो सहेलियों के बीच क्या-क्या बातचीत हो सकती है, आपको उस पर एक संवाद लिखना हो सकता है। आपने देखा यहाँ पर कक्षा 8 हिंदी वसंत का मॉडल पेपर, यानी कि इस प्रकार का प्रश्न पत्र आपकी परीक्षा में आ सकता है। आप ये ना समझे कि यही प्रश्न पत्र आएगा, यह आपके लिए एक sample paper है। ठीक इसी प्रकार के प्रश्नों को आप याद करते जाएं और अपनी परीक्षा की तैयारियां करें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है बच्चों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।